दोस्तों, आज की इस video में मैं आपके लिए MS Word पर Hyperlink का use और इसकी दो से ज़्यादा Shortcut key लेकर आया हूं। तो दोस्तों, मैं हूं गुफरान टाइपिस्ट, आप देख रहे हैं skillknowledge. Video को शुरू करने से पहले अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लेना। तो बिना वेट किए चलिए आपको स्क्रीन पर ले चलते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने MS Word open करके रखा है। अब हम इसको मिनिमाइज़ कर देते हैं। यहाँ पर देखिए डेस्कटॉप पर हमारी एक फ़ाइल है। इस फाइल का नाम है न्यू Shortcut keys. ओके, तो चलिए अब हम अपनी मिनिमाइज फाइल को Maximize कर लेते हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं। उससे पहले आपको ये जानना ज़रूरी है कि MS Word पर Hyperlink होता क्या चीज़ है। तो Hyperlink का मतलब होता है कि अपनी फाइल्स को एक दूसरे से लिंक करना, यानी कि अगर आप इस फाइल से अपनी किसी भी फाइल को लिंक कर देंगे तो आपको उस फाइल पर नहीं जाना है और केवल इसी फाइल पर एक क्लिक करके अपनी दूसरी फाइल ओपन कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको Insert Hyperlink को ओपन करना है। तो यहाँ पर Hyperlink ओपन करने के चार तरीके हैं। पहला तरीका ये है कि अपने माउस को पकड़ लेना है और सीधे Insert मेन्यू बार पर क्लिक करना है। इतना करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन Hyperlink का मिलेगा। तो दोस्तों देखिए, अभी हम इस पर क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि Hyperlink का बॉक्स हमारे सामने ओपन होकर आ चुका है। तो यहाँ तक आप सब कुछ समझ गए होंगे। अब हम इस बॉक्स को क्लोज कर देते हैं। इसके बाद चलिए इसकी तीन Shortcut key सीख लेते हैं। तो पहले हमारी Shortcut key है कंट्रोल प्लस के, यानी कि कंट्रोल के प्रेस करने पर आपका Insert Hyperlink ओपन हो जाएगा, जैसा कि आप देख रहे हैं। अब हम फिर से इसको क्लोज कर देते हैं। अब चलिए इसकी दूसरी Shortcut key सीख लेते हैं। तो दूसरी हमारी Shortcut key है alt plus N plus I. यहाँ पर आपको अल्ट दबा के छोड़ देना है और जस्ट एन और आई प्रेस करना है। अल्ट एन आई जब प्रेस करेंगे तो देखिए Insert Hyperlink ओपन हो जाएगा। ओके, इसके बाद चलिए तीसरी Shortcut key सीख लेते हैं। तो भैया अगली हमारी Shortcut key है alt plus I plus I, यानी कि अल्ट को दबा के छोड़ो और जस्ट दो बार आई प्रेस करना है। अल्ट आई आई को प्रेस करने पर भी आप देखेंगे कि ये हमारा Insert Hyperlink का बॉक्स ओपन हो चुका है। दोस्तों मैं एक चीज़ की कई Shortcut key बताता हूँ, वीडियो कोई भी हो। ओके, इसके बाद चलिए सीख लेते हैं कि दूसरी फाइल को कैसे लिंक करें। तो ये जो बॉक्स है, अब यहाँ पर आपको उस फाइल पर क्लिक करना है जो फाइल आपको इस फाइल से लिंक करना है। तो जैसे अभी हम ये डेस्कटॉप पर एक फाइल है, न्यू Shortcut keys के नाम से। तो अभी हम इस पर केवल एक बार क्लिक करते हैं। इसके बाद ऊपर आप देखेंगे कि टेक्स्ट टू डिस्प्ले लिखा हुआ है। तो यहाँ से आप अपने अकॉर्डिंग इस फाइल का भी कोई भी नाम दे सकते हैं। जैसे अभी हम केवल अमेजिंग लिख देते हैं। इसके बाद सिंपली ओके या इंटर कर देना है। जब इतना करेंगे तो इधर देखिए कुछ इस तरह से ये अमेजिंग आ जाएगा। तो अब इसका use ऐसे करना है। देखिए अब ये हमारी Hyperlink बन चुकी है। अब आप यहीं से उस फाइल को ओपन कर सकते हैं जिसको आपने लिंक किया था। तो देखिए कंट्रोल प्लस माउस की लेफ़्ट क्लिक, यानी कि कंट्रोल को दबा के रखना है और माउस से इस पर एक बार क्लिक कर देना है। तो अभी हम कंट्रोल के साथ इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारी वही फाइल ओपन हो चुकी है जिसको हमने अभी लिंक किया था। ओके, तो उम्मीद करता हूँ कि अब आप Hyperlink का use और इसकी तीन Shortcut key सीख चुके होंगे। अगर अच्छा लगा वीडियो तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं रोज़ाना नए नए शॉर्टकट लेकर आता रहता हूँ। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.